गौलियर में रात को गोनवाना एक्स्प्रेस से दिल्ली से गौलियर आ रही महिला को मौके पर मौजूद आर पीएफ के तीन जवानों ने जान पर खेलकल बचाया है महिला चलती ट्रेन से उतरने की कोशिश करते समय प्लेट फॉर्म वा कोच के नीचे लटक गई थी महिला को समय रहते चेन पुलिंग कर उसे सुरच्छित बचा लिया हलाकि इस घटना में महिला के हाथ पैर में हलकी चोट आई है जान बचाने के बाद महिला ने तीनों जवानों को दुआई देते हुए गौलियर इसित घर के लिए रवाना हो गई जानकारी के अनुसार मेहगाओ निवासी सुनीता पत्नी प्रेम नारायन सर्मा उम्र बामन वर्स बीती रात निजामुद दीन से गौलियर आने के लिए गौनवाना एक्सप्रस से स्लीपर कोच S2 की सीट नंबर 60 पर सवार होई थी ट्रेन जब रात में गौलियर स्टेशन पर पहुचे तो प्लेटफॉर्म नंबर पर एक सागर में चल रही अगनी वीर सेना भरती में सामिल होने जाने वाले ट्रेन के प्लेटफॉर्म पर रुखते ही स्लीपर कोच में S2 में चर्ता सुरू हो गई इसी बीच ट्रेन दो मिनट रुखने के बाद जहासी के लिए रवाना होने लगी चलती ट्रेन से उतरने समय यात्री सुनीता सर्मा लगेश के साथ पाइदान से लटक कर प्लेटफॉर्म वा कोच के बीच लटक गई महिला को लटका देख मौके पर मौजूद आरपीएफ सहायक उपनिरीचक दिवेश सर्मा प्रधान आरचक रविंद सिंग वा आरचक राकेश कुमार ने अपनी जान की परवान नहीं कर चेन पुलिंग कर ट्रेन को रोकने के बाद महिला को सुरच्छित बचा लिया प्लेटफॉर्म पर मौजूद सेक्डो यातियों ने आरपीएफ स्कॉर्ट की प्रसंसा कर बुजुर्ग यातिरियों ने पीट थप थपाई तो मतलब यह कुलमला के यह है कि यह आगए फोर्स वाले भी नीचे आगए फिर इन्होंने यह जो बाइसा पड़े हुए यह भी आरपीएफ में एसाई है और यह सब खड़े हुए लोग इन्होंने सबकी मदद करते हुए जो है इनको बचाया है